बीएसपी के पूर्व लेता नसीब उदीन सिद्ध की इस वक्त एक प्रेस कॉंफरेंस कर रहे हैं शूची लिप्ट मैं आज सभी मेडिया बंदू का स्वागत करता हूँ आज यह मादपूर प्रेस कांफरेंस जिस मकसद को लेके बुलाई गई है आप लोग भली भाद पर चिते आज मैं जो भी गटना करम हुआ है उस पर थोड़ा पीछे जाकर के पूरी जानकारी आप लोगों को देना चाहता हूँ और जो भी कारवाई अनर्गल आरोप लगा कर तथ्यों को छुपा कर जोट और फरेब का सहारा लेकर मेरे उपर मेरे बेटे के उपर मेरे साथियों के उपर की गई है उसका खुलासा भी में बाद में रखूँगा लेकिन में शुरुआत कहां से हुई है वो पहले तथ्थाप के सामने रखना चाहता हूँ चुनाओ के बाद जो अभी 2017 का बिधान सबा उत्तर परदेश का हम चुना हुआ है उत्तर चुनाओ के बाद शुच्री मायावती ने मुझे बुलाया मेरे साथ मेरा बेटा भी था अफजल दिल्ली बुलाया गया और मुझसे कहा के जो मैं आज जानना चाहती हूँ अपने नेता को सही सही बताना चाहिए चुपाना नहीं चाहिए और उन्होंने सबसे पहले यही सवाल किया के मुसल्मानों ने बियस पी को वोट क्यों नहीं दिया मैंने का बहें जी ऐसा नहीं है मुसल्मानों ने बियस पी को वोट दिया असलियत ये है कि जब तक कांग्रेश और सपा का गड़ बंधन नहीं हुआ था तब तक मुसल्मान हमारे साथ ज्यादा तादाद में था और जैसे ही गड़ बंधन हो गया कांग्रेश और सपा का मुसल्मान कनफ्यूज हुआ और वो बट गया हमें भी मिला लेकिन पहले जितना हमारे साथ ख़ड़ा था उसमें थोड़ी कमी आई कहने लगी कि मैं आपकी बात से सहिमत नहीं हूँ हलाकि ये बात उन्होंने जो मैंने बात अभी कही है ये बात उन्होंने 19 अपरेल की उत्तर प्रदेश बहुजन समाज पार्टी के कार्याले में पूरे प्रदेश के हजारों लोगों के सामने भी ये बात कही जो मैं कहने जा रहा हूँ जो उन्होंने मुझसे कही कहने लगी मैं सहिमत नहीं हूँ हमने दो हदार हमने 1993 में सापा से गड़ बंधन किया तो हमें मुसल्मान नहीं मिला हमने 96 में drill रेस्षे गड़ बंधन किया तो हमें मुसल्मान नहीं मिला आप गलत बोल रहे हो मुझे गुमरायक कर रहे हो और उल्टा फीदा बोलना चुरू कर दिया जैसी उनकी आदत हैस्टे पहले भी बोला मैंने समझाया पहले जो चुना हुए कहा थी कह भाई भाविस्रे में नहीं बोलूँगी मैं भी सहमत हो गया चलो भाई भाविस्रे में नहीं बोलेंगी लेकिन इस बार फिर उन्होंने उल्टा बोलना शुरू कर दिया और बोली कि मुसल्मान गदार है यहां तब कि उन्होंने डाड़ी वाले मुसल्मानों को जब ऐसे सब्दे से नवादा और कहा ये कुट्टे मेरे पास आते थे मैंने कहा ये मेरी मजभब का मामला है बैंजी आप ये जो बोल रही ठीक नहीं बोली मैं आपके खिलाप एक्शन लूँगी मैंने कहा ले लीजिए आप एक्षन ले लीजे लेकिन आप ये कहें कि बोट नहीं मिला ठीक है कोई भी कह सकता है मिला नहीं मिला लेकिन किसी को इस तरीके से कहना वो भी डाड़ी वाले का नाम लेके बोले बहुत से मुझसे मिलने आते थे मैंने का मैं एक मौलाना को आपसे मिलाने नहीं लाया बोले मुझसे सतीस सन मिश्रा जी नहीं मिलाया फला मौलाना को मिलाया फला मौलाना को मिलाया आनंद लेकर के आए मैंने का मैं किसी मौलाना को लेकर नहीं आया जब मैंने ज़्यादा इतराज किया तो बैलेंस करने के लिए थोड़ा वो धीमी आवाज में बोली और कहने लगी कि बैक्वाड और अपरकास ने भी तो हमको बोट नहीं दिया उसने भी हमको धोका दिया मैंने का बहीं जी मर्जी की बात है हम कैसे यह कह सकते हैं कि दोका दिया कोशिशिश करना हमारा काम है अगर कोई वोट नहीं देता है तो इसके लिए हम क्या करें तो फिर वो बोली कि शिडूल कास्ट में पासी ने बोट नहीं दिया दोबी ने बोट नहीं दिया सोनकर ने बोट नहीं दिया बालमीकी ने बोट नहीं दिया कोडी ने बोट नहीं दिया अब सब को एक लाइन से बुरा बला कहना चुरू करती है और जब मैंने कहा कि बेंजी इससे कोई बात नहीं बनेगी कहने लेंगे ठीक है मैं तुमसे बादें बात करूँगी इसके बाद उन्होंने 19 तारी को मेरा नाम लिये बगएर प्रदेश की मीटिंग में पूरे प्रदेश के सारे कंडिडेट, सारे प्रभारी, सारे जिलादेट, सारे कौाडिनेटर सब ने सुना माइक से कहा कि एक वरिस नेटर ने मुझ से कहा कि गड़बंधन के कारण ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, मैं सहमत नहीं हूँ अगर गड़बंधन किया जाएगा कांग्रेस और सपा से अगर मैं गड़बंधन करती हूँ तो जहां पर कांग्रेस का कंडिडेट होगा वहां तो मुसल्मान वोट दे देगा जहां पर सपा का कंडिडेट होगा वहाँ पर मुसल्मान सपा के कंडिडेट को दे देगा लेकि जहाँ पर बीएसपी का कंडिडेट होगा वहाँ बीएसपी को नहीं देगा बलकि निर्दली को दे देगा ये पूरे प्रदेश ने सुना यहाँ जो बैटे हैं लोग यहां तमाम कंडिनेट बैटे हैं उन्हों ने भी सुना शिदूल कास के लोगों ने सुना, अपर कास के लोगों ने सुना, बैक पड़ ने सुना, मुसल्मान भर ने नहीं सुना और वो नेता नावनों ने नहीं लिया लेकिन महीं था इसके साथ साथ उन्होंने 19 अपरेल को अपने भासन में बानुवर्शिरी कांशी राम साब को जब अपने से नीचा दिखाने का परेस किया और अपनी स्पीच में ये कहा कि 1996 में जब बिधान सभा का चुनाओ नहीं 2002 में सौरी हूँ 2002 में जब बिधान सभा का चुनाओ यूपी और पंजाब में एक साथ हो रहा था तो मानुवर्शिराम साब यूपी का सारा पैसा लेकर के पंजाब चले गए और ये कहा कि मैं पंजाब में सरकार बना के लोटूंगा और उससे कहा यूपी तुम्हारे हवाले यूपी में हम लगबग सो एमेले जीत गए शुच्री मायावती जी बोली लेकिन मानुवर्शिराम साब पंजाब में खाता नहीं खोल पाए मैंने मानुवर्शिराम साब को पीछे धकेलने का काम किया दुबारा जब मैं मिला बेहें जी बोली कि मैंने जो आज लोगों के सामने बात रखी है लोगों को ने चाहता मैंने का बेहें जी लोगों को अच्छा नहीं लगा जिन कांशी राम साब ने नियू रखी बियस पी की जिन कांशी राम साब ने आपको बियस पी में शामिल किया आपको कैडर सिखाया आपको राजनी सिखाई आपने आपको उनसे उपर थाबित कर दिया ये कार करताओं को अच्छा नहीं लगा बोले भैं, फिर आप कोई बात करने लगे मैं आपके ख्लाप कारवाई करूँगी मैंने का कर दीजे मैंने का कर दीजे फिर नार्बल हुई फिर कहने लगें कि नहीं भैई चलो अच्छी बात है आप बात बता रहे हो, मुझे भले ही बोरा लग रहा है मैंने में जो पुर्वं पता के communication नहीं तो हूं Te है कि आ योगों का कहना है कि आप गोश्रा पत्र जारी करो और लोगों का है कि पार्टी की यह जुरा कि इस कि आप लोगों से मिलना पसंद नहीं करशी है आप जिलाक्तर के लोगों को बुला करके मिलो इसके साथ साथ बेहन जी आप अगर पूछ रही हैं तो विधान सबाद 2017 के चुनाव में आपने सिर्फ 55 जन सबाद लगाई और बीच में कई दिन छुट्टी मार दी जबकि दूसरे नेताओं ने धाई सो तीन सो दूसी पार्टी की नेताओं ने किया बेहन जी आपको भी बढ़ाना चाहिए बोले मैं अपनी जान दे दूँ क्या मैंने का आप पूछ रही हैं कि बताओ क्या कमी है तो मैं बता रहा हूं मैंने का बेहन जी आप इस्टेज पे जाती थी सारे प्रचासी बैठे रहते थी यहां बैठे हैं प्रचासी अगर एक एक प्रचासी का नाम ही ले ले लेती कि उस बिधान सबासीट से यह हैं इंको जिता दो इन भिधान सबासीट से यह हैं इनको भी जिता दो आप ने किसी प erfolg illy की लिए बोट ही नहीं मांगा ये भी उनको नराजगी जाहर हुई मैंने का बेहन जी आपकी सुरच्छा के लिए हमने हमेशा ख्याल रखा मुझे 34-35 साल हो गए लेकिन जो अब हो रहा है वो कभी नहीं होता था ठीक है आप सब की तलाशी लेकर के अंदर भेजिए पेन भी रखवा लेती हैं घड़ी भी रखवा लेती हैं मोबाइल भी रखवा लेती हैं हमेरे तराज नहीं है लेकिन ये सब के साथ एक जैसा होना चाहिए शिरी सतीश चन विच्छा और उनके दामाद की तलाशी लेना तो दूर रहा जैसे गाड़ी आती है आपका गेट खुल जाता है और उनकी गाड़ी वहां जाके खड़ी होती जहां उन पोर्च पे जहां आपकी गाड़ी खड़ी होती है तलासी हो रही है तो सबकी होना चाहिए हमारी हो रही है ठीक है लो आप हम चाहएते हिए बिलकुल और तलासी लेकिन सबकी तलासी होना चाहिए ये भी उनको नागावार गुजना और इनी सब बातों से वो नाराज चल दही थी एक दिन मुझे बुलाया भाई यहां आओ अकेले आना मैंने का मैं अकेले तो वही से ही आओंगा जो इसको आप कहेंगी तभी मैं साथ मिलाओंगा मैं अकेले गया कहने लगी कि इस समय पार्टी को पैसे की बहुत जरूरत है मैंने का भाई जी ओ तो हमेशा जरूरत पढ़ती है पैसे की जरूरत हमेशा पढ़ती है कहने नहीं कहने लगी नहीं भाई आपको इंतिजाम करना है मैंने का बताईए मैंने जो हो सका है आप मने जो जो कहा मैंने आपकी सारी बात मानी आप मने जो कहा मैंने जी बहिंजी के लावा कुछ कहा ही नहीं बताईए बोले पचास करोर रुपए की पार्टी को जरुवत है मैंने का बहिंजी मैं कहां से लाओ कि मेरे पास तो नहीं है कि बोले अपनी प्रापर्टी बेच दो कि मैंने कर बहीं जी आपको कैस चाहिए ना कि मैं अपनी प्रापर्टी बेच भी दूगा तो पचास करोर का चौधाई हो जाए तो बड़ी भारी बात है बोली देखो अगर आगे बढ़ना है तो आपके लिए ये अच्छा है आप आगे बढ़ जाओंगे पार्टी में जैसे बढ़ाया फिर बढ़ावा मिलेगा मैंने का मैं कहां से लाओं आप मेरी पूरी प्रापर्टी जिसके नाम कहो मैं लिग लूँ बोले अपने परिवार वालों को बुलाओ रिशे नातों को बुलाओ और सरकार में जिनके आपने काम की हैं उनको बुलाओ एक एक दो दो करोर रुपया उनसे लो प्रापर्टी बेज करके जो मिले मुझे दो मैंने का नोडबंदी के बाद प्रापर्टी अगर मैं बेच चूंगा भी तो कैश नहीं मिलेगा मैं तयार हूँ पार्टी हित में अगर यह है तो ठीक है भाई आप ले लो मैं प्रापर्टी बेचने को तयार हूँ प्रापर्टी बेचने के लिए बोली कैसा है कि तुम्हारे बीबी बच्चे काम नहीं आएंगे तुम आगे बढ़ो के तब ही तुम्हारा साथ देंगे यह बच्चों के लाप जो भी मकान और यह जो किश की है इस सब बेच बाच के अलग करो और लाकर के दे दो मैंने का मेरा खून ऐसा नहीं है आप कहरे ही बेच के दे दो वह अलग बाच है लेकिन मेरे काम नहीं आएंगे इस से मैं सहमत नहीं हूँ इसके बाद मैं बने भाईओं के पास गया ॥्रिश्चेडारों के पास गया दो स्यारों से कहा भैया कुछ करके दे दो पाटी के मैंने कुछ लोगों से कहा के मेरी प्रापटी भी कुआ दो ये कैंट की property है, ये लीज पे है, किसी की पापौथी नहीं है ये उसके बाद भी मैंने party के लोगों से कहा और ये नहीं बताया कि पैसा कहा देना है, क्या करना है मैंने कहा मुझे ज़रुवत है भाई इसको बिकुआ दो बाना के या ये पुर्खों की जो property थी खेती बारी थी मैंने उसके लिए कहा पार्टी के लोगों से परिवार के लोगों से कहा मेरे भाई, मेरे रिश्यदार, मेरे दोस्यार सब यहां हैं उन्होंने कुछ पैसा एक अठा करके दिया मैंने बहिंजी से फोन पे का के बहिंजी कुछ थोड़ा सा हो गया है में लेके आ रहा हूँ बोले नहीं नहीं सारा लेकर के आना है मैंने कहा कि बेहन जी मैंने चोटिस साल पार्टी में हो गए मुझे जो आपने कहा वो मैंने किया जो आप कहेंगी वो मैं करूँगा मेरे उपर तरस खाईए मेरे पास नहीं है और इसके प्रमाण मैं अभी दे रहा हूँ कि मैंने उनको क्या कहा मैंने का बहीं जी आपको मालूम है कि 1996 में आप बदायू जिले की बिलसी सुरच्चित ती उटसमें अब जन्नल हो गई आप बदायू जिले की बिलसी सुरच्चित सीट से चुनाव लड़ रही थी आपने मुझे एलेक्शन एजेंट बनाया था मुझे चुनाव प्रभारी भी बनाया था बोर्ट पढ़ने के पांच-छे दिन पहले मेरी जब पदनी से बात भी उट समय मुबाइल नहीं थे मैंने पीस्यों से जाके अपनी पदनी से जब बात की मेरे प्रेस मीडिया के बंदूओं मैं कह नहीं सकता हूँ उट समय मेरी तीम संताने थी पार्टी से निकाले गए नसीम उद्दीन सिद्दकी अब मायवती पर आरोप लगा रहे हैं मायवती पर मुसल्मानों के लिए अपशब्द कहने के आरोप लगा रहे हैं पार्टी के लिए पैसे जुटाने के भी आरोप लगा रहे हैं हाजिर होते हैं इसी बड़ी ख़ब कि मैंने इस 2017 के बिधान सभाज चुनाव में हूँ कुछ लोगों से रुपए ले लिए जो ब्यापारी या उद्योग पती थे कि हमारी सरकार बनने वाली है और फिर मुझे कई भी भाग मिलेंगे तो मैं आपके काम करा दूँगा कुछ लोगों ने कह दिया और 44 साल के आदमी के उपर यकीन नहीं किया उससे पूछा भी नहीं उससे इस पच्छी करन भी नहीं मांगा कारवाई कर दी वो कुछ लोग जिनका पार्टी से कोई समद ना था ना है न रहेगा कौन है वो लोग है यह नहीं कोई अगर कुछ लोग हैं कोई उद्योग पती है तो एक का ना बताओ सामने लाओ आपने मुझे हथ्या के इल्दाम में साजा तो सुना दी लेकिन मैंने हथ्या किसकी की यह भी तो मुझे मालूब होना चाहिए कि मैंने किसके साथ गलत किया इसके साथ साथ मेरे उपर आरों पौल लगाया कि मुझे बदपर्देश दिया गया था अधर्पर्देश का कुछ एरिया मदपर्देश का दिया गया था कि संगठन का काम करो मैं वहाँ नहीं गया बलकि लक्ष नव नोल्डिंडा दिल्ली में रहके पार्टी विरोधी गद्विद्यों में लिखतरा अरे वो पार्टी विरोधी गद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद् जानाओं तक मत जाना, मेरी संपत्ती बेनामी बता दी, कि मेरी बेनामी संपत्ती है, बेनामी संपत्ती के बारे में, या मेरे अशेट्स के बारे में, सबसे पहले, 2003 में, ताज कोरी डोर के, मामले में, सीबी आई ने जब जान्च किया, तो ताज कोरी डोर के साथ साथ सुचुरी मायावती जी, और मेरी संपत्ती की जान्च की गई, अशेट्स की जान्च की गई, और जब जांच रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में सोपी गई क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के अदेश से जांच हुई थी तो CBI ने आज रिकार्ड है उठा कर देख लिए हमेशा रहेगा CBI ने ये लिखा कि नसीम उद्दिन सिद्दीकी के खिलाब कोई असेट से कि गड़बड़ी या संपत्ती बेनामी संपत्ती या गलत संपत्ती की कोई जांच में सिकायत या कोई नहीं पाई गई बलकि शुश्री मायावती जी के उसमें पाई गई जिनका आज भी आई शेदिक संपत्ती के सुप्रीम कोर्ट में विचारा दीन है सीबी आई ने जाच की 2003 में नहीं मिला इसके बाद जब हमारी सरकार बनी मैं समझ नहीं पाया सुश्री मायावती ने सिरी सतीचन मिश्रा ने और एक स्वर्गी हो गया मैं नाम नहीं लेता जो मर जाते हैं साजिस करके मेरी लोकाई की जाच कराई आई से अधिक की जाच हुई लोकाई की जाच पर बिजी लेंज की जाच हुई एडी ने जाच की जो इसी साल जाच पूरी हुई बिजी लेंज को आई से अधिक से आई से अधिक थोड़िया आई से कम थबत्ती मिली कोट में रिपोर्ट दाखिल हुई कोट की रिपोर्ट एडी में दाखिल हुई कि एडी ने जाज खतम किया कि बिजिलेंस ने जाज खतम किया अब मेरी कौन सी जाज कौन सी रह गई भाई और है तो आप बता दो कौन सी मेरी संपत्ति है और जहां तक इनकी संपत्ति की जांच है शिरी मिश्रा जी शुच्री मायावती आधन्द कुमार मैं एक एक जानता हूँ अगर खोल दूँगा तो तमासा बन जाएगा 32 साल से जानता हूँ मैं इसलिए कह रहा हूँ मुझे सिर्फ उनी बातों पर जवाब देना है मेरे पार तो वो सुबूत है कि अगर मैं खोल दूँगा तो पूरे हिंदुस्तान नहीं पूरी दुनिया में भूचा ला जाएगा लेकिन मैं वो अभी मैं नहीं खोलना चाहता हूँ अभी मैं वही खोलूँगा जो मुझे आरोप लगे है ये आगे आगे चलते जाए आरोप लगाते जाए मैं खोलता जाओंगा किसको जान से मरवानी की क्या प्लानी थी शूशरी जी की प्रमान के साथ खोलूँगा प्रमान के साथ आगे आगे आप चलते जाओ मैं खोलूँगा आज वही खोलूँगा जो मेरे उपर आरोप लगे मैं जानता हूँ मुझसे ज़्यादा इनको कोई नहीं जानता शाहिद आननुकुमार भी नहीं जानते होंगे च्योंकि वो बच्चे थे और वो भेंजी उनको दूर दूर रखती थी अभी पाथ पाथ सो अभी दथ साल से आये हैं उटसे पहले दूसरे पाथ पाथ से गाएर वो उनके घर का मामला मुझे उट पे नहीं लेना मेरे घर में भी तमाम मामले तो उट पे मुझे नहीं जाना इनके कई गिरोव हैं और एक गिरोव ऐसा भी है जो अपराधियों का है वो अपराधियों का गिरोव क्या करता है शुश्री मायावती जी कि खिलाब किस चैनल ने दिखाया किस अकबार ने दिखाया गाड़ी तोड़ दो आग लगा दो कहुंसी नेता बोली उसको आग लगा दो उसके घर में कहुंसी नेता खिलाब बोले उनके बारे में गलब नारे लगवा दो अब सब्स बुलवा दो पिटवा दो जान से मरवा दो और उस गिरोई के मैं सरगना से लेके एक एक सदर्थ को जानता हूँ ये उनके बाएं हाथ का खेल है लेकिन मैं पार्टी में पैदा हुआ मैं नहीं चाहता था कि पार्टी छोड़दा पड़े हमेशा समझाता रहा ये ठीक नहीं है और समय समय पे मैंने समझाया और कहीं ऐसे काम जो उन्होंने अन्यतिक मुझे कहे कि तुम्हें करना है मैंने नहीं किये चाहें कि तुम्हें प्रमार दे दूँगा कौन से मैंने नहीं किये मैं सबकी जनम कुंडिली जानता हूँ और मैं ये भी जानता हूँ कि मैं जो आज बोल रहा हूँ तो मेरे बोलने पर शुश्री मायावती अपने उस गिरोई से मेरे उपर भी अटेक करा सकते हैं मेरा भी घर जलवा सकते हैं मुझे भी मरवा सकते हैं मेरे बच्चों को पिटवा सकते हैं मेरे पत्नी को पिटवा सकते हैं और मेरे जो साथ में बैठे हैं अभी या जो पूरे प्रदेश में मेरे साथ मेरे सुब्चिंतक हैं, किसी को कही पिटवाया जा सकता है। जहां तक मेरा सवाल है, मैंने मिलेट्टी में नौक्री की है, मैंने आर्मी का नमक खाया। बाडर में रहकर के विदेशियों से मैंने मुकाबला किया है। नहीं मानूँगा और ना इनके सामने अब जुकोंगा। आज क्या हो रहा है। खार तोर पिस दलिस समाज के लोग परेशान हैं। कि श्री मायावती, श्री सतीचन मिश्रा इन कंपनी से मिल कर, जिसमें श्री आने अलुकुबार भी सामिल है। मानूँवर श्री कांशी राम जी के, वा बाबा साथ डाक्टरा बेट करके सपने को चकना चूर और तबाह कर रही है। जिसका खामियाजा, अन सभी समाज के साथ, खार तोर पे दलिस समाज, शुच्री मायावती एंड कंपनी को भोगने पे जरूर मजबूर करेगा। तो नसीव उन दिन सिद्धिक, अपने परिवार और अपनी जान को खत्रा बता रहे हैं। और कह रहे हैं कि मायावती एक ऐसे ग्रोह का भी संचालन करती है, जो लोगों को धमकी देने, लोगों को पीटने का भी काम करता है। अब आने फिलाल वक्त एक छोड़े से ब्रेक का, लेकिन ब्रेक से पहले ओमाई गॉड में देखिए के जरिवाल से क्यों रूठी दिले। ब्यस्पी से निकाले गए नसीब उदीन सिद्दकी अपनी प्रेस कॉंफरेंस में बकायदा मायावती से की गई फोन की बातचीत सुन वा रहे हैं, आपको सुनाते हैं। आपको काम दे रहे हैं, थो थोड़ा जल्दी करो बहिंजी उसी में लगे हुए हैं, मैं बहिंजी आपको नाराज में जिखना जाता बहिंजी अच्छी बात ही कर लोगे तो आगे बढ़ जाओगे। नई बहिंजी, जो आपका आदेश है बहिंजी, वो मुझे पालण करना है। बहिंजी, इसके आगे मैं चाहँ हूँ जिखनो थोड़ा का, स्वाल खास जो विधान सभा की सीथ है, इसको आपने नंबर 60 किताबे दि अभी तक उसका हिसाब नहीं हुआ है, उससे बात करो। मैं बात कर दो हूँ जो और दूसरा क्या एक मोदी नगर वाला है। इसको आपने उदर टिकर दिरवाये था, तो इसको नहीं है मेरे खाल। ठीक ठीक मोदी नगर। और एक लोणी वाला है। लोणी जी पहिंजी, और दूसरा क्या है, इसको ये बहुत जादा वो ज़रूदर कर रहा है, वो अपनी जिन्मेवारी पर दिलवाये कि उनको किदावें। नहीं बहिंजी, मैं सब उनसे कहता हूँ, बुलाता हूँ। बोलो, वो जो ख्वाल खास वाला है, जी बहिंजी, बोदी नगर वाला है तो पैसे के उगाही के जो आरोप लगा रहा है, नसीम अदीन सिद्द की मायावती पर उसी को लेकर ये औडियो टेप उन्होंने सुनवाया, जिसमें मायावती इस कथा, अडियो टेप पे जो आवाज है, वो आवाज है। आवती कह रही है कि पैसे चाहिए जिन सीट जिन उमिद्वारों को टिकेट दिये गए उन उमिद्वारों से पैसे अभी तक वापस नहीं आये हैं